हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल और नया video लेकर। आज के इस video में आप सबका एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज के video का टॉपिक होने वाला है जैसे कि गर्मियाँ स्टार्ट हो गई हैं और गर्मियों में प्रेग्नेंट महिलाएं कुछ ऐसी गलती कर जाती हैं अनजाने में कि उनके गर्भ में बच्चे का विकास रुक जाता है। तो ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिनसे आपको बचना चाहिए, जो गलतियां आपको स्पेशली गर्मियों में नहीं करना चाहिए, जानने के लिए आप video को पूरा देखें। और अगर video आपको अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो प्लीज़ एक video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके के हेल्पफुल video देखने के लिए पास में घंटी दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपको टाइम टाइम पर इस तरीके के video की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे डेली। और साथ में हमारा बेबी केयर चैनल भी है, आपकी डिलीवरी हो जाती है उसके बाद बेबी केयर टिप्स की भी आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए आप हमारा बेबी केयर चैनल भी सब्सक्राइब कर सकती हैं। लिंक मैंने video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और कमेंट्स में भी पिन कर रखा है आप सबके लिए, तो जल्दी से जाइए उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज का video हम स्टार्ट करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, सभी गर्भवती महिलाएं वो सब करती हैं जो उनके बच्चे के लिए अच्छा होता है और जो डॉक्टर बताती है उन सभी बातों का प्रेग्नेंट महिला ध्यान रखती है। लेकिन कई बार छोटी सी बात पता ना होने की वजह से भी गलती हो जाती है। जैसे कि गर्मियों के मौसम में कुछ प्रेग्नेंट महिलाएं अनजाने में कुछ ऐसी गलतियां कर जाती हैं जिसकी वजह से गर्भ में बच्चे पर फर्क पड़ता है, बच्चे के विकास पर स्पेशली फर्क पड़ता है। तो ऐसी कौन सी गलतियां हैं, चलिए हम जानते हैं। सबसे पहली चीज है फ्रेंड्स, पानी की कमी। अगर आप गर्मियों के मौसम में अपने शरीर में पानी की कमी होने देती हैं, पानी सही तरीके से अगर आप नहीं लेती हैं, आपकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है, तो इसका सीधा लेना देना गर्भ में बच्चे से होता है। क्योंकि अगर आपकी बॉडी डिहाइड्रेट होगी, पानी की कमी होगी, तो जो गर्भ में एमनियोटिक फ्लूइड वाटर होता है जिसमें बच्चा अंदर रहता है, बच्चा सारी उसमें एक्टिविटी करता है, बच्चा सांस लेता है, बच्चे को न्यूट्रिशन सब कुछ मिलता है, ठीक है। तो अगर उसमें कमी आ जाती है तो गर्भ में बच्चे के विकास पर फर्क पड़ जाता है, गर्भ में बच्चे का विकास रुकने लगता है। इसीलिए गर्भ में बच्चे का विकास चाहती हैं आप कि अच्छे तरीके से हो, इसीलिए अपनी पूरी pregnancy में पानी की कमी ना होने दें, पानी अच्छे तरीके से लें। और अब तो स्पेशली गर्मियों का मौसम आ गया है तो पानी में कमी बिल्कुल ना रखें। आप जैसे कि टॉक्सिन वाटर जरूर लें अपनी pregnancy में। टॉक्सिन वाटर कैसे बनाना है आपको, एक बॉटल में आपको पानी ले लेना है, उसमें हाफ नींबू के स्लाइसेस पतले पतले काट कर उस पानी में डाल देने हैं और कुछ पुदीने के पत्ते।
जब भी आपको प्यास लगती है दिन में, आपको वही पानी पीना है और नॉर्मल पीना है, ठंडा पानी आपको नहीं पीना है, फ्रिज का पानी आपको नहीं पीना चाहिए pregnancy में। जो आपका रूम टेम्परेचर का पानी है, जो आपने उस बॉटल में भर रखा है, वही पानी आपको पूरे दिन पीना है। पानी ख़त्म हो जाता है और उसी लेमन और पुदीना जो है उसमें और पानी भर लीजिए, धीरे धीरे उसी में पानी भरते रहिए और पूरे दिन वही पानी पीजिए। आप ऐसा करेंगे तो क्या होगा, आपके शरीर के सारे टॉक्सिन्स बाहर निकलेंगे, आपकी बॉडी डिहाइड्रेट नहीं रहेगी, मतलब पूरे तरीके से शरीर में आपके शरीर में पानी की कमी बिल्कुल नहीं होगी। क्योंकि जब आप हेल्दी रहेंगी तभी तो घर में आपका बच्चा हेल्दी रहेगा। इसीलिए पानी की कमी बिल्कुल ना होने दें घर में बच्चे के सही विकास के लिए। दूसरी चीज़ है पोषक तत्वों की कमी। अगर आप अपने pregnancy में ठीक तरीके से डाइट नहीं लेती हैं, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाइट लेती हैं, बहुत सी ऐसी महिलाएं होती हैं pregnancy में जो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाइट लेने लगती हैं, उनको जो pregnancy में खाने पीने का दिल करता है वो वही खाती हैं, चाहे वो बाहर का खाना हो, चाहे जंक फूड हो, कुछ भी खट्टा मीठा जो भी हो, वो सिर्फ वही खाना पसंद करती हैं। तो ये गलत है, ये सिर्फ आप अपने लिए कर रही हैं, घर में बच्चे के लिए तो आप कुछ नहीं कर रही ना, क्योंकि आप जिस तरीके का खाना खा रही हैं उससे आपके बच्चे को तो पोषण मिलेगा ही नहीं। बच्चे को जो ज़रूरी न्यूट्रिशन चाहिए विकास करने के लिए, बच्चे का वजन बढ़ने के लिए, वो तो उसको मिलेंगे ही नहीं, क्योंकि जो ये फास्ट फूड वगैरह होते हैं ये सिर्फ आपके शरीर को लगते हैं, क्योंकि इनमें कोई पोषक तत्व तो नहीं होते हैं, तो बच्चे तक खाक पहुंचेंगे। इसीलिए आपको जो भी अपनी pregnancy में खाना है वो हेल्दी खाना है, जिसमें न्यूट्रिशन हो, जिसमें काफ़ी सारे पोषक तत्व पाए जाते हों, जो कि आपके प्लेसेंटा के जरिए बच्चे को भी मिल सके। इसीलिए आपको अपनी pregnancy में protein, iron, calcium, folic acid, fibre से भरपूर डाइट लेनी चाहिए। आयरन की कमी भी pregnancy में नहीं होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें ही क्या है कि आपके घर में बच्चे के विकास के लिए ज़रूरी हैं। अगर आप इन चीज़ों को अपनी डाइट में इंक्लूड नहीं करती हैं, इन चीज़ों से भरपूर डाइट नहीं लेती हैं, तो आपके शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाएगी और घर में बच्चे का विकास रुक जाएगा। गर्मियों में जितने फ्रूट्स आ रहे हैं सबका सेवन करें, जूस लें, और गर्मियों में तो वैसे भी काफ़ी सारे ऑप्शन होते हैं, तो और गर्मियों में सर्दी जुकाम खांसी का भी डर नहीं रहता है, तो आप सारे फल खा सकती हैं, खट्टे फल खा सकती हैं, आप सब कुछ ले सकती हैं, ठीक है। तो ध्यान दें इन चीज़ों का, जिससे घर में बच्चे का विकास अच्छे तरीके से हो। तीसरी चीज़ है आपके कपड़े। गर्मियों का टाइम है तो आपको टाइट कपड़े नहीं पहनने चाहिए, आपको कंफर्टेबल कॉटन के कपड़े ही पहनने चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि आपकी बॉडी सांस लेती है। इसलिए pregnancy के टाइम पे ऐसे कपड़े पहने जो आपकी बिल्कुल बॉडी को टच करके ना रखें, थोड़ा सा फ्री छोड़ें आपकी बॉडी को, ठीक है। और पेट पर स्पेशली टाइट कपड़े आपको नहीं पहनने चाहिए।
पर मंथ जैसे कि तीन महीने के बाद आपका पेट बढ़ना शुरू हो जाता है, किन्हीं किन्हीं महिलाओं का पाँच महीने के बाद भी होता है, तो उनको मंथ बाय मंथ अपने कपड़ों का साइज़ बढ़ाना चाहिए, जिससे कि उनके पेट को कसावट महसूस ना हो, उनकी बॉडी को कसावट महसूस ना हो, क्योंकि आपकी स्किन सांस लेती है। इसलिए अपनी बॉडी को थोड़ा फ्री छोड़ें, थोड़ा सा हल्के फुल्के कपड़े पहने, कॉटन के कपड़े पहने, ठीक है। तो ये भी गर्भ में बच्चे के लिए ज़रूरी है, क्योंकि उससे आप कंफर्टेबल रहेंगी तो बच्चा भी गर्भ में कंफर्टेबल रहेगा, क्योंकि जैसा आप सोचती हैं, जैसा आप करती हैं, वैसे ही गर्भ में बच्चा महसूस करता है। चौथी चीज़ है, धूप में आपको नहीं जाना है। अगर आप ज़्यादा टाइम धूप में जाती हैं, कोई भी काम धूप में करती हैं, तो इससे क्या होगा, आपकी तबीयत खराब हो सकती है। गर्मियों में वैसे भी लू चलने लगती है, आपको लू लग सकती है, मतलब गर्म हवा के जो झोंके होते हैं उससे तबीयत खराब हो जाती है, उल्टी होने लगती है, दस्त किसी किसी को लगने लगते हैं। तो इस बात का भी ध्यान रखिए, अगर आप धूप में ज़्यादा बाहर जाएंगे तो आपकी तबीयत खराब होगी और आपकी तबीयत खराब होने से pregnancy में गर्भ में बच्चे के विकास पर भी फर्क पड़ेगा। आपकी तबीयत जब खराब होगी तो आप ठीक तरीके से डाइट नहीं ले पाएंगी, पानी की कमी हो जाती है जब उल्टी दस्त होने लगते हैं तो। तो इसीलिए गर्मियों के मौसम में ज़्यादा धूप में जाने से भी आपको बचना चाहिए। जो भी काम करने हैं, मार्केट जाना है, कुछ भी करना है तो शाम के टाइम आप जाइए। जो बीच की धूप होती है ना, दस बजे से लेके पूरा तीन चार बजे तक की, वो धूप आपको नहीं लेनी है, उससे आप बीमार हो सकती हैं और घर में बच्चे को भी प्रॉब्लम होती है। पांचवी चीज़ है आराम ना करने की वजह से। बहुत से ऐसे घरों में मैंने देखा हुआ है, प्रेग्नेंट लेडी होती है, उनकी बहुत बड़ी फैमिली होती है, तो वो ना पूरे दिन ही काम में लगी रहती हैं, अपने शरीर को आराम नहीं देती हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है। गर्भ में बच्चे के सही विकास के लिए आपको रेस्ट भी ज़रूरी है, सात से आठ घंटे की नींद भी ज़रूरी है। तो जब प्रेग्नेंट होती हैं आप तो रात में नींद पूरी नहीं हो पाती है, तो आपको दिन में नींद पूरी करने की कोशिश करनी चाहिए और दिन में दो घंटे का रेस्ट भी आपको ज़रूर करना चाहिए। इससे भी गर्भ में बच्चे का विकास बहुत अच्छे तरीके से होगा। इसके बाद छठवीं चीज़ है, अगर आप अपनी pregnancy में ना तो वॉकिंग करते हैं ना एक्सरसाइज करते हैं, कोई भी एक्टिविटी नहीं करते हैं, pregnancy में सब कुछ नॉर्मल है फिर भी नहीं करते हैं, तो इससे भी गर्भ में बच्चे के विकास पर फर्क पड़ता है। जब आप pregnancy में अच्छे तरीके से वॉकिंग करती हैं, अपनी फिजिकल एक्टिविटी कंटिन्यू रखती हैं, तो क्या है, इससे गर्भ में बच्चे का विकास अच्छा होता है। साथ में आपकी जो पेल्विक एरिया की मसल्स हैं वो फ्लेक्सिबल बनती हैं, नॉर्मल डिलीवरी में आपको आसानी होती है। इसीलिए आपको अपनी pregnancy को हेल्दी रखने के लिए, गर्भ में बच्चे को हेल्दी रखने के लिए वॉकिंग एक्सरसाइज भी ज़रूरी है। इसलिए पर डे थर्टी मिनट वॉक आप ज़रूर करें। थर्टी मिनट आप मॉर्निंग में कर सकती हैं, थर्टी मिनट आप इवनिंग में कर सकती हैं। तो अगर आप इन सारी चीज़ों का गर्मियों में स्पेशली ध्यान रखेंगी तो आपकी pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं आएंगे, आपकी pregnancy स्मूथली चलेगी और गर्मियों में आपको कोई भी दिक्कत आपकी pregnancy में नहीं होगी।
तो बस फ्रेंड्स, मिलती हूँ आप सबसे अब अगले video में। तब तक अपना ध्यान रखिए, क्योंकि आपसे ही हम हैं। Bye bye, thank you.